हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है Anita ki Rasoi में। फ्रेंड, आज हम ये बैंगन से एक तरह से पक, अलग तरह से पकौड़े बनाएंगे। पकौड़े तो अब बहुत तरह से पकौड़े खाए होंगे, तो आज हम बैंगन के लच्छे वाले पकौड़े बना के दिखाएंगे। तो देखिए, हमने बैंगन ले लिया है, सात आठ बैंगन है, ये पतले साइज का है। तो देखिए, चलिए इसको हम बना के दिखाते हैं। तो हमने एक बाउल लिया है और उसमें हम एक डेढ़ चम्मच बेसन डाल लेंगे। अब इसी में हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे और इसी में हम थोड़ा सा हल्दी डाल लेंगे और इसी में हम थोड़ा सा आधा चम्मच अजवाइन क्रश करके डाल देंगे। इसका अच्छा टेस्ट आता है अजवाइन डालने से। तो अब इसी में हम थोड़ा आधा चम्मच ये अदरक लहसुन पेस्ट डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स करेंगे और पानी डाल के इसका अच्छा सा घोल तैयार करेंगे, एक पतला सा। हमें पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। पहले एक बार थोड़ा सा पानी डाल के इसको ऐसे मिला लेंगे, फिर इसके बाद उसको पतला करेंगे। इसको हमें ना ज़्यादा पतला रखना है ना ज़्यादा मोटा, एक मीडियम में इसका घोल बना के तैयार करेंगे। तो देखिए, अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अभी हमारा ये घोल थोड़ा मोटा है और इसमें हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे। तो देखिए, हमने थोड़ा सा और पानी डाल के इसका पतला घोल तैयार कर लिया है। इसी तरह से इसका हम घोल तैयार रखेंगे। तो देखिए, न ज़्यादा पतला है न ज़्यादा मोटा। इसी तरह से हमें इसका घोल हम तैयार कर लेंगे। अब इसी में हम दो चुटकी ये मीठा सोडा डाल देंगे। अब इसको मिलाकर इसको साइड में रख देते हैं, तब तक ये फूले। अब बैंगन ले लेते हैं। बैंगन को हमें जो नीचे वाला पार्ट पत्ता जैसा रहता है उसको हमें साइड में निकाल देना है। तो देखिए, सब बैंगन को हम निकाल देते हैं। तो देखिए, हमने सब निकाल लिया है। अब हम एक रोटी बनाने वाला चकला लेंगे। अब ये बैंगन को उसको रख देंगे। ज़्यादा हमें ऊपर से नहीं कट लगाना है, थोड़ा से छोड़ के साइड में ऐसे बीच में कट कर देंगे। तो देखिए, हमें पूरा अच्छा से काट लेना है। देखिए, इसको अच्छे से पूरा अलग कर दिए हैं। अब फिर साइड में ऐसे करते हुए पतला पतला सा स्लाइसेस में काट लेंगे।
तो देखिए हमें ऐसे ऐसे कट लगाना है सब में, ऐसे चीर लेना है बैंगन में। तो देखिए ऐसे लच्छे जैसा बन जाएगा बैंगन में। देखिए दोबारा हम दिखाते हैं। थोड़ा सा छोड़ देंगे ऐसे ऊपर और बीच में ऐसे बैंगन को कट कर लेंगे और साइड में ऐसे पतला पतला स्लाइसेस में काट लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हमें सब में काट लेना है। तो देखिए ऐसे काट के लच्छे जैसा बना लेंगे और तुरंत बैंगन काट को पानी में डालेंगे। तो देखिए हमने काट के तुरंत ही पानी में डाल लिया है, नहीं तो ऐसे बाहर रखने से बैंगन में कालापन पड़ जाता है। अब इसको हम दो तीन पानी से अच्छा से धो लेंगे। तो देखिए हमने अच्छा से इसको धो लिया है। अब इसी में हम थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और थोड़ा सा ये लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। ज़्यादा नमक नहीं डालना है, हमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। थोड़ा से डालेंगे नमक, क्योंकि हमने बेसन के घोल में भी नमक डाल लिया है। अब इन सब चीज़ों को हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से इसको पोत लेंगे ताकि इसमें मसाले जो अच्छे से भीन जाए और अच्छा ये बैंगन में अच्छा टेस्ट आएगा इसे। तो देखिए सभी में अच्छे से मिल गया है। अब हम ये बेसन का घोल है, अब इसमें ऐसे डिप करेंगे। देखिए ऐसे में डिप करके इसको ऐसे छान लेंगे। तो इसी तरह से हमें छानना है। चलिए गैस की तरफ देख लेते हैं। तो देखिए हमारा तेल गरम हो गया है। अब ऐसे एक एक करके बैंगन को डाल देंगे। ऐसे बेसन में डिप करते हुए डाल देंगे। तो देखिए कितना अच्छा लच्छे के जैसा दिख रहा है। अब इसी तरह हमें इसको हम तल लेंगे। तो देखिए एक एक करके ऐसे डाल लेंगे और इसको हम अलटते पलटते अच्छे से पका लेंगे, अच्छा लाल हो जाए। तो देखिए अच्छा लाल हो गया एक तरफ, अब दूसरे तरफ पलट लेते हैं।
ऐसे पकौड़े बना के खाने से बहुत टेस्टी रहता है। आप तो बहुत किस्म का पकौड़े बनाकर खाए होंगे, प्याज के, आलू के। हाँ एक बार इस तरह से ये बैंगन के भी पकौड़े बना खाएं, बहुत अच्छा रहता है, क्रिस्पी रहता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में। इसी तरह से सबको हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं बैंगन के लच्छे वाले पकौड़े। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, उतना खाने में भी टेस्टी रहता है, खाने में भी स्वाद रहता है। आप एक बार ऐसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए पूरा अच्छा बनके रेडी हो गया है। अगर फ्रेंड आपको ये रेसिपी देख के पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फिर मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.